So friends HDFC Bank account statement कैसे डाउनलोड करें, इस वीडियो में देखेंगे। इसके लिए हम यूज़ करेंगे HDFC Bank mobile banking app को। और मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि कैसे HDFC Bank mobile banking app में रजिस्ट्रेशन करना है। उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऐड कर दूंगा, वो वीडियो देख लेना अगर रजिस्ट्रेशन नहीं की है अभी तक तो। अगर रजिस्ट्रेशन कर ली हुई है और मोबाइल बैंकिंग ऐप भी इंस्टॉल कर ली हुई है तो इस वीडियो में दी गई इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करके आप अपनी स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हम पहले अपनी HDFC mobile banking app को ओपन कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, लॉगिन करने के बाद अपने अकाउंट में से यहाँ पे आपने इस एरो पे टैप करना है। अभी आपको ये स्टेटमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे टैप करना। अभी आपको स्वाइप डाउन करना है और यहाँ पे आपको देखिए दिख रहा है रिक्वेस्ट स्टेटमेंट, आपने अभी इस पे टैप करना है। अभी आपको यहाँ पे टैप करना है, ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है कि कितनी देर की स्टेटमेंट चाहिए। और यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस हैं। फॉर एग्जांपल पहले नंबर पे लास्ट मंथ की स्टेटमेंट कर सकते हैं, लास्ट थ्री मंथ की कर सकते हैं, लास्ट सिक्स मंथ की कर सकते हैं, करंट फाइनेंशियल ईयर मतलब जो ये साल चल रहा है अप्रैल से जो शुरू होता है आप उसकी स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हो। थोड़ा सा स्वाइप डाउन करते हैं। और इसी तरह लास्ट फाइनेंशियल ईयर, अगर हम लास्ट फाइनेंशियल ईयर की करना चाहते हैं डेट स्टेटमेंट डाउनलोड तो हम वो भी कर सकते हैं लास्ट साल की। सो, इसी तरह जो लास्ट ऑप्शन है हमारे पास वो है सेलेक्ट डेट रेंज। आप इसको सेलेक्ट करके फ्रेंड्स कोई भी डेट रेंज की स्टेटमेंट भी डाउनलोड कर सकते हो। तो अभी हम क्या करते हैं, मैं सिक्स मंथ सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है, आपने कौन सा फॉर्मेट रखना है फाइल का, पीडीएफ रखना है या एक्सएमएल जो एक्सेल फाइल का फॉर्मेट रखना है वो रखना है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम हमें पीडीएफ ही चाहिए होता है, तो हम यहाँ पे पीडीएफ ही रहने देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स ये कंफर्म बटन दिख रहा है, इस पर हम टैप कर देंगे। That is it friends. देखिए स्टेटमेंट हमारी डाउनलोड हो चुकी है सक्सेसफुली। अभी ये स्टेटमेंट आप स्वाइप डाउन करोगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। ये देखिए, इसको मैं टैप करता हूँ। सो फ्रेंड्स ये मेरी स्टेटमेंट डाउनलोड हो चुकी है। तो ऐसे करके आप अपनी स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हो। Thank you very much for watching this video.